नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। <clears throat> दोस्तों, कल हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा, गोल्ड एक वो कमोडिटी थी जिसमें शुरू से ही एक आ, अपनी स्ट्रेंथ को होल्ड करने की कोशिश की जा रही थी, पर प्राइसेस में जैसे जैसे मार्केट अपनी क्लोजिंग के पास आने शुरू हो गया, मार्केट में थोड़ा सा एक करेक्शन देखी गई, पर ऐसा भी कुछ नहीं कि प्राइसेस जो हैं वो नीचे आ गए हों। जो बहुत ज़रूरी और इम्पोर्टेंट चीज़ थी कल के लिए वो ये कि गोल्ड ने कल भी कोई स्टॉप लॉस लेवल ट्रिगर नहीं किया जिसके बाद हम एक वीकनेस गोल्ड में एक्सपेक्ट कर सकते थे। वो प्राइस था forty seven thousand nine hundred, ठीक है। बाद में ये मतलब ये प्राइस तो नहीं, पर इंट्राडे का एक प्राइस था forty seven nine hundred sixty. Intraday वाला तो खैर कंसिडर ही नहीं करना, पर ये प्राइस तो खैर अभी भी आ, यही है। और जब तक गोल्ड के प्राइसेस इसके ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, होल्ड कर रहे हैं, तब तक गोल्ड में कोई भी सेलिंग का ट्रेड लेना वो थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल रहेगा, एक गलत कॉल रहेगी, ठीक है। थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड है। प्राइसेस ऊपर, करेक्शन, कंसोलिडेशन और गैप अप ओपनिंग के बाद मार्केट में एक स्ट्रेंथ। <clears throat> यहाँ पर भी हमने इस प्राइस को डिस्कस किया था कि फोर्टी सेवन नाइन हंड्रेड अगर ब्रेक होता है तो इसमें वीकनेस आ सकती है। कल भी शॉर्ट वीडियो एक अपलोड किया था, उसमें भी इस प्राइस को डिस्कस किया था। और एफ ओ एम सी मीटिंग में ये हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अगर प्राइसेस के नीचे ओपन होते हैं तो ज़रूर हम सेलिंग के लिए एक बार ट्राई कर सकते हैं, अदरवाइज़ हम अपनी पोजीशन को कंटिन्यू कर सकते हैं लॉन्ग पोजीशन में और फिर ऊपर में जो प्राइसेस हैं हम उन्हें कंसिडर करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का एक ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। प्राइसेस में करेक्शन, थोड़ी सी स्ट्रेंथ, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन नीचे, फिर ऊपर मार्केट यहाँ पर अभी ट्रेड करता हुआ। आप ये चीज़ देखेंगे कि ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है गोल्ड के लिए, ठीक है। कई बार कोशिश की गई, मार्केट ने बहुत अच्छे से यहाँ पर कंसोलिडेट किया, पर प्राइसेस जो हैं वो ऊपर के लेवल्स पे अभी होल्ड हो रखे हैं।
अभी आगे किस तरीके का एक पैटर्न बना रह सकता है। देखिए, इंटरेस्ट रेट को लेकर एक अनसर्टेनिटी थी मार्केट में, जिसकी वजह से कोई एक ट्रेंड नहीं मिल पा रहा था, ठीक है। अभी जो भी ट्रेंड मिलेगा, मतलब स्टॉप लॉस ट्रिगर हो या मार्केट कंटिन्यू रहे अपने ट्रेंड में, दोनों ही चीज़ में एक चीज़ में थोड़ा सा हमें रिलैक्सेशन इस चीज़ का रहेगा कि प्राइसेस अब कुछ मूवमेंट इस तरीके की दिखाएंगे कि हम ट्रेड करने के लिए कुछ सोच पाएँ, क्योंकि अब एक अनसर्टेनिटी उस चीज़ की ख़त्म हो चुकी है कि एक इवेंट जो था वो अभी आना है, वो अब इवेंट निकल चुका है। अब जो रहेगा मार्केट में वो बाइंग और सेलिंग का ही डिफरेंस रहेगा। आ, मतलब बायर्स हैं तो ऊपर ले जाएंगे, सेलर्स हैं नीचे ले जाएंगे। तो कोई एक इवेंट ऐसा जो कोई न्यूज़ आनी हो वो अभी मार्केट में कहीं पर भी कोई ऐसी मेजर नहीं है, सिवाय इसके कि जो ये छोटे मोटे डेटा छः बजे, सात बजे, आठ बजे, नौ बजे आते रहते हैं शाम को, उसका जो असर पड़ता है, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर कुछ ज़्यादा क्लैरिटी हमें नज़र आती है किस तरीके से मार्केट में वीकनेस, एक अच्छी स्ट्रेंथ, बहुत स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन, मार्केट में एक सुपर डाउन साइड, यहाँ पर मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड, और यहाँ पर भी एक प्राइस था जिसके बाद 250 का एक्चुअली ये 320 का मेरे ख्याल से ये लो लगा था, 25 का शायद, ठीक है। थ्री हंड्रेड वो 250 का एक लो था। लो अगर ब्रेक होता तो मार्केट में और ज़्यादा वीकनेस आ सकती थी, ठीक है। वो तो रिवर्सल का प्राइस था, उसके बाद मार्केट को होल्ड करना लॉन्ग पोजीशन में वो बहुत ज़्यादा गलत था। रिसेंटली 47,900 का प्राइस था, वो मार्केट ने ब्रेक नहीं किया। और अभी एक जो ये गैप अप ओपनिंग है और जिस तरीके से मार्केट ने उस प्राइस को होल्ड किया हुआ है, ये कहीं ना कहीं एक अच्छी स्ट्रेंथ की इंडिकेशन है। तो थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अभी सिर्फ एक चीज़ है कि मार्केट को हम तब तक बिल्कुल हम शॉर्ट सेलिंग से बचें जब तक 47,900 ब्रेक नहीं होता। कल भी लाइव सेशन में हम एक चीज़ डिस्कस कर रहे थे कि दो प्लेयर्स हैं आज की डेट में मार्केट में, जो गोल्ड में है शॉर्ट सेलर्स वो परेशान है, सिल्वर्स में जिनकी लॉन्ग पोजीशन है वो परेशान है। और एक एक्सपेक्टेशन ये ज़रूर थी कि मार्केट जहाँ पर भी ओपन होगा, चाहे बाइंग में या सेलिंग में, वो सेम डायरेक्शन में ओपन होगा। तो दोनों ने एक अच्छी पॉजिटिव स्ट्रेंथ के साथ अपनी ओपनिंग की है और प्राइसेस होल्ड है और ऊपर जाने की इनकी उम्मीद है, तो उसे अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। थोड़ा सा और आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये एक करेक्शन और करेक्शन स्ट्रेंथ यहाँ से और मार्केट में एक स्ट्रेंथ बनती हुई, कहीं ना कहीं ये जो पूरा का पूरा एक पार्ट था ये मार्केट ब्रेक करके अब ऊपर जाने की कोशिश करता हुआ नज़र आ रहा है, जिसमें एक प्राइस है जिसे अभी हम डिस्कस करने वाले हैं, वो प्राइस ब्रेक होने पर गोल्ड में एक अच्छी स्ट्रेंथ बनने लग जाएगी और प्राइसेस जो हैं वो ऊपर के लेवल्स को होल्ड करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो इस पूरे के पूरे जो ये टाइम पीरियड रहा है गोल्ड के लिए, वो बहुत स्ट्रांगली जो इसने होल्ड किया है, कहीं ना कहीं एक स्ट्रेंथ जो थी वो बाकी सारी कमोडिटीज़ को अगर हम छोड़ दें तो सिर्फ गोल्ड ही वो एक अकेली कमोडिटी थी जिसने अपने आप को बहुत स्ट्रांगली होल्ड किया हुआ था। और एक चीज़ और हम डिस्कस करते थे कि आने वाले टाइम में या तो Gold Silver को भी ऊपर लेके आ जाएगा या सिल्वर गोल्ड को नीचे लेके चली जाएगी। पर अभी के लिए जिस तरीके का एक फॉर्मेशन बन रहा है चार्ट्स पे, गोल्ड ने सिल्वर को एक सपोर्ट दिया और प्राइसेस जो है वो ऊपर की तरफ आ रहे हैं। और अब सिल्वर में जिस तरीके का एक हम मूवमेंट देखते थे कि डेली एक फ्रेश लो लग रहा है, वो एक ट्रेंड कहीं ना कहीं अभी ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। तो प्राइसेस अभी ऊपर होल्ड है और ऐसा नहीं कि हम कभी भी किसी भी बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीव के बाद हम किसी लेवल को इग्नोर करना छोड़, मतलब इग्नोर करने लग जाएंगे। इग्नोर किसी भी लेवल को नहीं करना। मार्केट में वीकनेस है तो अगर लेवल ब्रेक हो रहा है तो आपको निकलना है, या फिर वहाँ पर जो भी आपको सोचना हो, कोई स्ट्रेटजी एवरेज करने का जिस भी तरीके से, वो हम देख सकते हैं, पर लेवल्स को इग्नोर करना वो गलत हो जाता है। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, पर उससे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो एक पार्ट है, अगर इसकी कोई भी क्लोजिंग मार्केट की यहाँ पर हो जाती है 400 के ऊपर, बहुत अच्छे साइन रहेंगे इसमें स्ट्रेंथ के, एक अपसाइड ट्रेंड के, ठीक है। तो इसे आप इग्नोर मत करना। वैसे आज का दिन वॉलेटाइल रह सकता है, पर मुझे लगता नहीं कि गोल्ड में उस तरीके का कोई पैटर्न बन पाएगा कि एकदम से एक क्रैश इसमें देखने को मिले। वो भी आएगा तो वो भी देखेंगे, पर फिलहाल के लिए गोल्ड में एक मजबूती है जो सिर्फ Gold MCX पर नहीं, गोल्ड यूएसडी में और सिल्वर यूएसडी में, सिल्वर MCX में हर जगह नज़र आ रही है। बाकी कब तक ये होल्ड रहती है वो हम देखेंगे। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो गोल्ड में जब से ओपनिंग हुई है तब से प्राइसेस जो है वो धीरे धीरे एक अपसाइड स्ट्रेंथ को कंटिन्यू कर रहे हैं। जो लेवल है, एक इंपॉर्टेंट लेवल जिसकी बात हम कर रहे हैं बार बार, 47,900, इसके ब्रेक होने पर मार्केट में वीकनेस है। देखो इसे इग्नोर करना गलत हो जाएगा, ठीक है। जब ये ब्रेक होगा तो मार्केट में हम शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं। जो इंट्राडे का एक लेवल है वो है 48,180। ये हम इंट्राडे के लिए एक लेवल है जो मेंटेन करके चल सकते हैं, ठीक है। ये प्राइस आएगा इंट्राडे, अगर कोई बाइंग कर रहा है तो वो इसे मेंटेन करके चले, अदरवाइज जो पोजिशनल है उसके लिए अभी यही प्राइस है 47,900, ये प्राइस चेंज हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि अगर गोल्ड में एक अपसाइड ट्रेंड बनता है आज, मतलब अभी हम उसकी भी बात करेंगे, अगर वो अपसाइड ट्रेंड कंटिन्यू रहता है तो ये 47,900 का प्राइस ये फोर्टी एट थाउजेंड के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। ऊपर में जो लेवल है वो वही है जिसे हम बार बार डिस्कस कर रहे हैं, फोर्टी एट ट्रिपल सिक्स। इसके ऊपर गोल्ड का आना, थोड़ी सी देर सस्टेन करना, ये थोड़ी सी देर, थोड़ी सी ज़्यादा देर है एक्चुअली, करीब तीन चार घंटे के आसपास इसे एटलीस्ट सस्टेन करना चाहिए फोर्टी एट ट्रिपल सिक्स के ऊपर। और ये यहाँ पर सस्टेन करता है, गोल्ड में एक अपसाइड मूव हम एक्सपेक्ट करेंगे। हो सकता है कि ये एक साइकोलॉजिकल लेवल फिफ्टी थाउजेंड को भी ब्रेक करके और ज़्यादा एक अपसाइड स्ट्रेंथ को कंटिन्यू करे, ठीक है। तो डाउन साइड में ये दो लेवल हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अप साइड में ये सिंगल लेवल है जो अभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ अभी नज़र आ रही है। प्राइसेस जो हैं वो अपने आप को ऊपर में होल्ड कर सकते हैं। और आने वाले टाइम में अगर सिल्वर में एक इसी तरीके की स्ट्रेंथ बनी रहती है तो गोल्ड में भी और इस स्ट्रेंथ को कंटिन्यू करते रहने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। तो दोस्तों ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।